हलो असलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग अपना गाउं के अंदर धीरे धीरे आम खतम होने को आया है देखिए इधर तो आम का भावी नहीं है यह तो एकदम आप उस करके बताते हैं और खादर भी बताते हैं अब यह तो आम का राजा है आम में अच्छा आम है लेकिन यह जो किरिट है इस रूपिय करके बता रहें अब यह तो जो बाता हम है धिरे-धिरे छोटा खतम होने आरहे जिरिट इस रूपे के भाव से बता रहे हैं आम का भाव तो एक तेम नीचे चले गया है कोई खरीतने वाला नहीं है बहुत से आम आ गया है तेरा रंग है देगा रंग मारें देगा हो जो है इसे भी तर लाल बाहर करके बताते हैं देखिए इसका कोई भाव नहीं है जाव रूपिय का दाम करके बता रहे हैं आम खरीतने वाला नहीं है करके बता रहे हैं क्या मालूम नहीं है आम को तो थोड़ा इसका तो देखिए आम को थोड़ा मंका जैसा इसका मचा है लेकिन खाने के अंदर तो एक दम सही है तीन सुरूपिय से दो सुरूपिय तक करीट बता रहे हैं आप लोग सुझ देखिए आम कोई पूछने वाला नहीं है जीरे जीरे अपने आहां पर आम खतम हो जाता है बाहर एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है क्यूंकि आम तो कोई कभी-कभी नीचे के ओर पक जाता है वापस पूरा सही है इसके लिए पर तो आम की रुपिय का किरिट करके बता रहे हैं देखिया पका हुआ हम तो कोई को भाव से आ रहा है कोई दस रुपे किलो करके बताते हैं कोई कभी-कभी किरिट कोई खरीदने वाला नहीं है मार्केट के अंदर बहुत से आदमी लोग पूछ रहे हैं अभी तो धीरे धीरे तो अभी आम खतम होने आ रहा है आदमी लोग का चाहत आम का खतम हो गया अपना आम पे आम खाने वाले नहीं है इसलिए अपना सानल के दोरा अपना गाओं के अंदर आम का क्या भाव चल रहा है खुद आए देखिए आने दिनों आने वाले दिनों में हम लोग और भी अच्छे से एपिसोड आप सो ब्लोग को बनाने की कोशिश करते हैं असलाम वाले कुम खु